सो ENTREPRENEURSHIP DEVELOPMENT अपने आप में एक ऐसा सब्जेक्ट है जो डेडिकेशन नहीं माँगता है, आपकी नॉलेज टेस्ट करता है। मतलब आपके अंदर इंटरेस्ट होना चाहिए इस सब्जेक्ट को लेके, तभी इसको पढ़ने का मजा है। शाम के 4 बज गए हैं और यार आजकल यूट्यूब बड़ा परेशान कर रहा है, बड़ा ग्लिचेस से भरा पड़ा है। भगवान जाने, अपलोड करो फिर अपलोड करो फिर री अपलोड करो। और क्या है, अपन फ्रेश कंटेंट में बिलीव करते हैं क्योंकि एनर्जी साला तभी आती है, पुराना पुराना डाल देना तो मजा नहीं आता, यू नो, पहले से रिकॉर्डिंग करके। सो ठीक है यार, कुछ कुछ प्रॉब्लम्स चलती रहती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आज चालू करने वाले हैं हम कॉर्पोरेट फॉर्म्स ऑफ बिजनेस का, शुरू करते हैं। तो इसमें हमें सबसे पहले बात करनी है कंपनी की। देखो, पार्टनरशिप और सोल प्रोप्राइटरशिप ये more of traditional form of business है, ये बहुत सालों से चले आ रहे हैं, बहुत पहले से चले आ रहे हैं। तो क्या इनको देख देख के बोरियत होने लगी है। अब क्या हुआ है, इंडिया में जॉइंट स्टॉक कंपनी का कल्चर आ चुका है। हाँ, कोऑपरेटिव सोसाइटीज का भी रहा है, अमूल जैसे बहुत अच्छा एग्जांपल है उसका, लेकिन अब तो भाई जॉइंट स्टॉक कंपनी का जमाना आ रहा है। इवन सोल प्रोप्राइटरशिप भी धीरे धीरे रिप्लेस होती चली जा रही है वन पर्सन कंपनी से, बिकॉज लीगली वो ज्यादा अच्छे से एविडेंट होता है। तो अब हम करने वाले हैं अपनी हैशटैग बूटी वन, जो कि है introduction and characteristics to joint stock company. बजाओ ढोल। अब आप भारत के संविधान पे जितना भरोसा करते हैं, भारतीय सभ्यता भी उतना ही भरोसा करती है। पता नहीं क्या बोल रहा हूं, लेकिन मैंने सोचा कि कुछ कूल इंट्रोडक्शन होना चाहिए, लेकिन कई बार मुंह से निकल ही नहीं पाता, पता नहीं औसम बनने की कोशिश कर लो कितना भी हो ही नहीं पाता यार। हाँ तो भाई मैं क्या कह रहा था कि हम बात करेंगे आज कंपनीज एक्ट 2013 की, क्योंकि जॉइंट स्टॉक कंपनी उसके अंदर आता है। अब तुम्हें marks चाहिए या बिना बात की बातें करनी है? marks चाहिए ना, तो marks के लिए तुम्हें सबसे अच्छी और ईजी डेफिनेशन याद करनी चाहिए जो एज पर कंपनीज एक्ट 2013 है। और वो सिंपली पता है क्या कहती है, अ कंपनी मींस अ कंपनी भाई इनकॉर्पोरेटेड अंडर कंपनीज एक्ट 2013 और एनी अदर प्रीवियस लॉ। मैंने नहीं लिखा है तो भाई बिल्कुल भी यहां पे बॉम्ब मत करना, बिकॉज हाँ मैं भी जानता हूं, आप भी जानते हो कि कंपनी वही कंपनी होगी जो रजिस्टर्ड या इनकॉर्पोरेट। इनकॉर्पोरेट का मतलब होता है उसका फॉर्मेशन ही कंपनी की तरह हुआ हो सन 2013 के एक्ट के अंदर, या फिर any other previous company law और एनी अदर लॉ। 1956 अगर उसके अंदर हुआ था, कंपनीज एक्ट 1956 यार उसके अंदर हुआ था, उसके अंदर भी माना जाएगा उसको कंपनी, या उससे पहले सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट वगैरह जो आते थे उनमें से किसी के अंदर, किसी क्लॉज के अंदर अगर हुआ हो तो भी आप उसको कंपनी ही मानेंगे। ये तो हो गया पहला पॉइंट। नाउ कंपनी की दिक्कत पता है क्या है, जैसे आ, मतलब आप समझ, समझ, समझ के देखो यार, आप लेने गए पोन्स पाउडर, तो आपको क्या लेना देना है कि पोन्स पाउडर का ओनर कौन है, आपको उससे लेना देना है? नहीं। पोन्स पाउडर जो होता है उसके ओनर से आपको कोई लेना देना नहीं है, आपको पोन्स पाउडर से लेना देना है। पोन्स पाउडर है क्या भाई यहाँ पे? Sorry, we don't have Pond's powder right now, वरना हम आपको बताते कि पोन्स पाउडर के जो ओनर हैं हमें उनसे कोई <clears throat> लेना नहीं पड़ता। लेकिन एक्चुअल में यहाँ पे है क्या, जो पॉन्ड्स पाउडर है वो एक अलग ही ब्रांडिंग है। अलग अलग कंपनीज जो है वो अपनी अलग ही ब्रांडिंग रखती हैं, हमें उससे कोई लेना देना नहीं होता कि उसका ओनर कौन है। यहाँ पे पहला पॉइंट आ जाता है, भले ये सब लिखा हो, मैं सबसे पहले बोलूंगा कि उसकी होती है सेपरेट लीगल एंटिटी। एक कंपनी अपने आप में अपना खुद का वजूद रखती है, बिल्कुल ही डिफरेंट होती है, ओनर से उसका कोई लेना देना नहीं होता। आपको कोई लेना देना नहीं है कि मारुति सुजुकी की कार लेने गए, आप किसकी कार चला रहे हो, आप ओनर का नाम बार बार कार में बैठ के नहीं लेते हो जब म्यूजिक सिस्टम आपका चलता है। सिंपल बात है, यानी सीधी बात क्या हो गई, a company is always a separate legal entity. कानूनी तौर पे उसका अपना ही एक अलग वजूद होता है, क्योंकि वो एक आर्टिफिशियल पर्सन है। आर्टिफिशियल पर्सन मतलब हाँ ह्यूमन एग्जिस्टेंस नहीं है, ह्यूमनली एग्जिस्टेंस नहीं है, लेकिन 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 वो अपने आप को एज अ ब्रांड, अपने आप को एज अ नाम, नाम तो रखा है ना, तो नाम रखा है, किसी का नाम किसका रखते हैं, इंसान का रखते हैं, सही है कि नहीं है? मतलब तुम भी नाम छोटू मोटू गोलू पोलू किसका रखोगे, इंसान का रखोगे, अपने <clears throat> का रखोगे। लेकिन एक बात सोचो, आर्टिफिशियल पर्सन का मतलब क्या है, यहाँ पे रियल पर्सन एग्जिस्टेंस में नहीं है, लेकिन फिर भी आपने उसका नाम रख रखा है, तो yes it is an artificial person. यार वो पता है टाटा की कार ली, अब टाटा कौन है, इंसान तो है नहीं, रतन टाटा की बात नहीं कर रहे, देखो चोट्टा पाई मत करना चोट करने के लिए मेरी यार, हाँ तो यार रतन टाटा तो है नहीं, तो रतन टाटा की मैं बात भी नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूँ टाटा कंपनी की कार ली या मारुति की कार ली। जैसे इंसान से कार लेते तो बोलते बोलते भाई यार राहुल धाकड़ की कार ली मैंने, है ना, तो राहुल धाकड़ बोला मैंने यहाँ पे। ऐसी मैंने मारुति कंपनी की कार ली, तो भाई मारुति कंपनी को मैंने क्या बना दिया, आर्टिफिशियल पर्सन बना दिया। सो अगेन ये एक वॉलंटरी एसोसिएशन होता है, अपनी इच्छा से हम ये कंपनी फॉर्म करते हैं, हम चाहते हैं कोई हमें खचोड़ के नहीं ले जाता कि बना कंपनी बना, ऐसे नहीं होता है। हाँ, हम इसको बहुत ही प्यार मोहब्बत से ह्यूमनली नेचर में बनाते हैं। फिर आ जाते हैं हम एक कॉमन सील, मतलब यहाँ पे क्या होता है, क्योंकि एक आम इंसान तो है नहीं ये, एक ह्यूमनली एग्जिस्टेंस है तो नहीं, तो यहाँ पे होता क्या है, कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, जैसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हो गए, जैसे सीईओ हो गया या फिर मैनेजर्स हो गए, तो इसलिए कंपनी की कॉमन सील होती है। मतलब कंपनी की कॉमन सील लगती है, ठप्पा लगा और उस पर साइन क्या शो करता है, as a board of director, as a CEO, these people are representing the company. एक बहुत अच्छी बात यह भी होती है कि आपकी कंपनी के अंदर लायबिलिटी लिमिटेड होती है। मतलब अगर आपने पांच सौ रुपए एज अ पब्लिक लगाया है, पब्लिक लिमिटेड कंपनी में, पब्लिक सेक्टर सरकार का होता है, पब्लिक सेक्टर सरकार का होता है, लिख लो बिल्कुल तरीके से, पब्लिक सेक्टर सरकार का होता है, पब्लिक कंपनी कंपनीज एक्ट के अंदर होती है, दोनों अलग अलग चीजें हैं, है ना, ठीक है, एक जैसा पब्लिक पब्लिक है तो कंफ्यूज मत होना। सो लिमिटेड लायबिलिटी के बाद जब मैं बात करना चालू करूं, अच्छा चलो ठीक है, पहले मैं लिमिटेड लायबिलिटी बता देता हूं। तो लिमिटेड लायबिलिटी में अगर बोला जाए तो यहाँ पे पब्लिक कंपनी जो होती है उनका अपना ही एक ऐसा एग्जिस्टेंस होता है जहां पे वो बोलती है कि आपने जितना पैसा लगाया था, आपने सौ रुपए पांच सौ रुपए लगाया था, आप उससे ज्यादा पैसा हमें मत दो। अगर हम डूबते भी हैं तो हम आपके वो 500 या 100 रुपए जितने भी आपने लगाए थे एज अ जनरल पब्लिक, हम उतने ही लेके डूबेंगे, हम उससे ज्यादा पैसा आपसे मांग ही नहीं रहे हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है when it comes to companies. मैं ये नहीं बोल रहा कि ये पब्लिक लिमिटेड कंपनी में ही है, मैं तो ये भी बोल रहा हूं कि ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज में भी होता है। कंपनी का एसेंस ही यही है कि आपकी लायबिलिटीज के अंदर लिमिट कर दी जाती है up to the extent of the amount invested by you in the company. अंग्रेजी में भी बोल दिया ताकि ये ना लगे कि बाबा जी तो ज्ञान अच्छे से नहीं देते हैं, समझ गए ना आप मैं क्या कहना चाह रहा हूं। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं कि प्राइवेट मेंबर्स इसके अंदर कितने हो सकते हैं, दो मिनिमम हो सकते हैं, 200 मैक्सिमम हो सकते हैं अगर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है।
चलो कितने? दो मिनिमम, 200 मैक्सिमम। पब्लिक लिमिटेड में कितने हो सकते हैं भाई? सात मैक्सिमम, अच्छा सात मिनिमम 200 मैक्सिमम। इस तरीके से प्राइवेट और पब्लिक लिमिटेड कंपनीज वर्क करती हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स यही होती हैं, इससे ज्यादा आपसे नहीं पूछी जाती, तो ध्यान भी मत देना। तुम लोग इसको लिखो जब तक पता नहीं मैंने पॉन्ड्स पाउडर कहां रख दिया, मैं ढूंढ के आता हूं। सो यार पता है हुआ क्या, मेरे को पता चला कि यार अक्सर बच्चे इस चीज को पढ़ते नहीं है क्योंकि उन्हें लगता है इतना लेंदी दिया हुआ है प्राइवेट पब्लिक कंपनी वाला टॉपिक, तो यार छोड़ते रहते हैं या करते हैं तो बड़े कंफ्यूजन के साथ करते हैं। तो यार फिर बाबा जी थॉट, और सॉरी आई थॉट कि यार इसको सिंपल बनाया जाए। इसलिए पता है क्या किया अपन ने, अपन ने इसके लिए एक बूटी बनाई जिसको नाम दिया बाबा जी की बूटी हैशटैग टू। तो भाई यहां पर अब आपको पब्लिक और प्राइवेट कंपनी का डिफरेंस याद करना है। मैंने जितना सिंपल हो सकता था ना उतना सिंपल लिखा है। सबसे पहले मेंबर की बात करते हैं। मेंबर इसमें मिनिमम होंगे दो, मैक्सिमम जा सकते हैं 200। इसमें होंगे मिनिमम सात, मैक्सिमम जा सकते हैं अनंत काल तक। There is no limit because when public is involved, public is many, many means very many. You are getting my point? बिल्कुल सही। फिर आगे देखें डायरेक्टर्स की बात करते हैं भाई कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कितने मिनिमम होने चाहिए। तो मिनिमम की बात करें तो पब्लिक लिमिटेड में मिनिमम तीन होने चाहिए। इस बेचारे के अंदर मिनिमम में टू में भी काम चल जाएगा, तो चला लेना काम अगर प्राइवेट लिमिटेड खोल रहे हो तो। फिर आते हैं पेड अप कैपिटल के बारे में, जो कि अब रिवाइज हो चुका है एज पर कंपनीज एक्ट 2013। तो पेड अप कैपिटल मिनिमम इसके अंदर आती है पब्लिक लिमिटेड कंपनी के अंदर पांच लाख, कम से कम पांच लाख लगाने पड़ेंगे आपको अगर पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनना है तो। फिर आ जाते हैं भाई हम मिनिमम पे, किस पे? हमारी प्राइवेट लिमिटेड, जो बेचारी बड़ी ही तरस वाली रहती है, उसके अंदर एक लाख रुपए मिनिमम लगा के आप चालू कर सकते हो, आपका बिजनेस मान लिया जाएगा। फिर आते हैं यार पब्लिक इन्वेस्टमेंट पे। फिर आ जाते हैं हम पब्लिक इनविटेशन पे। तो पब्लिक इनविटेशन में हमारी पब्लिक कंपनी क्योंकि नाम से ही कह रही है तो यार वो फ्री है, बट हमारी प्राइवेट है क्योंकि ज्यादा ज्यादा प्राइवेट खेल रहे थे ना, तो ये जो है ना इनके लिए नो हो गया है, ये इनवाइट नहीं कर सकते हैं। अब यार कमेंसमेंट की बात करें तो पब्लिक के साथ थोड़ा सा लोचा है। लोचा क्या है भाई कि अगर पब्लिक लिमिटेड कंपनी को अपना बिजनेस चालू करना है तो उसके लिए उसे दो सर्टिफिकेट्स की जरूरत पड़ेगी। पहला तो उसका होगा सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, वो ये बताएगा कि आपने बिजनेस को इनकॉर्पोरेट कर लिया है, बिजनेस तैयार है, रेडी है काम करने के लिए। बट उसके बाद भी आपको एक सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ेगी और क्या कहलाता है certificate of commencement of business. यहां पर प्राइवेट लिमिटेड को फायदा है, वो तो होता है ठेंगा दिखाते हैं कि चोट्टा पाई चोट्टा पाई। ये जो है ये सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन के साथ काम कर सकता है। मतलब अगर इसके पास सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन है, there is no need of having a commencement of business certificate, अपना काम यहां पे बनता <clears throat> जनता। आ, तो फिर आगे बढ़ते हैं ट्रांसफर ऑफ शेयर्स पे। पब्लिक लिमिटेड कंपनी में यहां पे आप लोग गलती करते हो, क्यों मैं बता रहा हूं, टर्मिनोलॉजी के कारण ENTREPRENEURSHIP DEVELOPMENT के अंदर इसके marks काटे जाते हैं। जब ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स की बात है, इसमें लिख सकते हो यस, बिल्कुल लिख सकते हो, लेकिन इसके अंदर नो नहीं लिख सकते। इसके अंदर आपको लिखना पड़ेगा रिस्ट्रिक्शन है ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स पे, मतलब देयर आर सर्टेन क्लॉजेस जो कि आपको मानने पड़ते हैं। तो you can not directly say no, you have to say restriction on transferability of shares. बस यहां पे इतना ही है, ये आप उतार लो। मैं जा रहा हूं, मेरे को अभी भी पॉन्ड्स पाउडर नहीं मिला है, बूटी टू खत्म हो चुकी, पता नहीं मैं क्या कर रहा हूं, मैं आके ढूंढ के बताता हूं।
अब दो ऐसे टॉपिक लेने वाला हूं, जैसे मैं बार बार बोलता भी रहता हूं ना, पता है क्या कि हमें अगर लेना है, करना है ये पर्टिकुलर चैप्टर, तो यार कोई स्पेसिफिक अप्रोच होनी चाहिए। तो पता है बूटी का एक राज बता रहा हूं तुम लोगों को, मैं बताना नहीं किसी को, कि हमने जो टॉपिक उठाए हैं वो उस हिसाब से उठाए हैं कि इनमें से या तो इकट्ठा पूछा जाता है या, या इनमें से आइदर और में ऑप्शंस में आता है। तो एक नेक्स्ट टॉपिक जो आपके आइदर और में आ सकता है वो है कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस वाला टॉपिक, कि बिजनेस इंडिया में कमेंस कैसे किया जाता है, और या फिर सूटेबिलिटी वाला। रादर देन बोला जाए कि सूटेबिलिटी चांसेस होते हैं कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस के, तो याद रखना कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस अच्छे से कर लो। सूटेबिलिटी बस मैं जो बताऊंगा ना वो सुन लेना, उतना ज़्यादा नहीं है, वो आप अपने मन से भी लिख सकते हो टेक्निकल टर्म्स यूज करके, बट हाँ कमेंसमेंट को थोड़ा ध्यान दे लेना। तो चलो चालू करते हैं नेक्स्ट बूटी हैशटैग थ्री। तो अब बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं दो और चीजों के बारे में। पहला हो गया सूटेबिलिटी। देखो भाई पैसा है, सीधी बात है, पैसे वाली पहले बात है। अगर आपके पास पैसा है तो आप पब्लिक लिमिटेड कंपनी की तरफ जा सकते हो, और अगर उतना पैसा नहीं है तो प्राइवेट लिमिटेड पे स्टिक करो। That is the basic point. दूसरी पॉइंट ये है कि आपका विजन और मिशन क्या है। अगर आप कंपनी को बहुत ही बड़े स्केल पे लेके जाना चाहते हो, भाई कौन मना कर रहा है, किसने मना किया आप बताइए। आप लेके जाइए कंपनी को उस बड़े स्केल पे, लेकिन जब आपके पास वो रिसोर्सेज ही नहीं है, वो आप उस तरह की यूजफुलनेस ही नहीं रखते, इंप्लीकेशन ही नहीं रखते, तो भाई आप क्यों लेकर जाओगे कंपनी को उस लेवल पे। तो पहली चीज तो ये सूटेबिलिटी वाला टॉपिक खत्म करते हैं कि ये भाई बेसिकली ये है how you your mission and vision is, और दूसरी चीज कि अप्रोच आपकी क्या है, कैपिटल आपकी क्या है, रिसोर्सेज आपके कितने हैं, बस खत्म। इससे ज्यादा इसके अंदर याद नहीं रखना है। Next comes is steps in the process of formation of a company. तो यार कंपनी इंडिया में कैसे फॉर्म होती है, कैसे कमेंस होती है, आपको स्टेप्स पता होना चाहिए। ENTREPRENEURSHIP DEVELOPMENT के अंदर क्या किया गया, स्टेप्स में पहले आता था, अगर आप 11th की बिजनेस जानते हो तो बेसिक स्टेप्स बता देते थे कि भाई ये ये कर लो, शुरुआत कर लो, हो जाएगा। यहां पे उन्होंने उसी प्रोसीजर को बढ़ा दिया। उन्होंने इसमें पहले बताया आइडिया होना चाहिए, ये होना चाहिए, मतलब बक-, घने बकवास करे हैं, और उसके बाद उन्होंने स्टेप्स बताना चालू किया। तो हम भी उसी फॉर्म में जाएंगे। उन्होंने सबसे पहले बोला कंसीव द आइडिया। आपके पास एक विजन होना चाहिए, जैसा मैंने बोला आइडियोलॉजी होनी चाहिए, एक सोच होनी चाहिए कि आप आखिर करना क्या चाहते हो। बिकॉज जब आप इतने पैसे के साथ बैठोगे, इतना पैसा लगाओगे मार्केट में, तो आपके पास आइडिया तो होना जरूरी है। ऐसा तो है नहीं कि टमाटर बेचने निकले हैं मार्केट में और लिया भाई बेच के आगे घर पे, नहीं, इट्स अ बिग प्रोजेक्ट। तो सोचो कि करना क्या चाहते हो। Second comes is as scan against environmental factors. So बहुत सारे एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं कि वो चीज इंडिया में काम करेगी भी या नहीं। आप इंडिया में वो चीज चालू तो कर दो, आपका विजन बहुत अच्छा है, आपका मिशन भी बहुत अच्छा है, आप चाहते भी बहुत अच्छी चीजें प्रोड्यूस करना हो, लेकिन क्या हर एक इंसान उस चीज को खरीदने को तैयार होगा? तभी हमारे इंडिया में लोकल मार्केट्स बहुत ज्यादा है, एवरेज प्रोडक्ट्स बहुत ज्यादा है और एक्सपेंसिव नहीं है, क्योंकि इंडियन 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 कंज्यूमर्स जो हैं वो काफी प्राइस कॉन्शियस होते हैं, प्राइस सेंसिटिव होते हैं और वो महँगी चीजें खरीदना नहीं चाहते हैं। That is how the things are. फिर आ जाते हैं प्रोक्योर रिसोर्सेज, बट ऑब्वियसली आपको रिसोर्सेज की जरूरत पड़ेगी कि आप कौन-कौन से रिसोर्सेज यूज करने वाले हो, एंड अल्टीमेटली इंश्योरिंग इनकॉर्पोरेशन। अब यहां पे आपका इनकॉर्पोरेशन चालू होने वाला है। यहां पर बहुत सारे स्टेप्स होते हैं जो आपको फॉलो करने पड़ेंगे, मतलब अब आपकी लीगल फॉर्मेलिटीज चालू हो रही है। तो स्टेप्स इन इनकॉर्पोरेशन के अंदर आते हैं, तो पहला आता है एप्लीकेशन फॉर इनकॉर्पोरेशन। सो आपको अप्लाई करना पड़ेगा रजिस्टर्ड ऑफिस में या रजिस्ट्रार ऑफिस में, जहां पर आप अप्लाई करके ये बताओगे that you want to form a company. फिर होगा filling of memorandum of association and article of association. Now memorandum of association जो होता है उसके अंदर आप कंपनी में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कितने हैं, कौन है, पेड अप कैपिटल कितनी होगी, कैसी क्या कैपिटल का स्ट्रक्चर होगा, आ, लोन आप कितना मार्केट से उठाओगे, रजिस्टर्ड ऑफिस क्या होगा, टेलीफोन नंबर क्या होगा, कौन-कौन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, उनके इवन, आ, होम एड्रेसेस आप उसके अंदर मेंशन करोगे। दैट मीन्स जो भी आप सोच सकते हो ना, the biggest imagination you can ever have, उसके अंदर जो जो आप कर सकते हो एक कंपनी से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन एमओए के अंदर आ जाती है। दूसरा आता है article of association. Article of association वो जनरल रूल्स और गाइडलाइंस होती है जो एक कंपनी में फॉलो होंगी। सुबह 10 बजे से रहेगा ऑफिस, 5 बजे तक रहेगा, फिर उसके बाद लंच कब होगा या क्या डिसिप्लिन पॉलिसी फॉलो की जाएगी, कंपनी की बेसिक पॉलिसीज नॉर्म्स क्या हैं, ये सारी चीजें आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के अंदर डिफाइन होती है। स्टेटमेंट ऑफ ऑथराइज्ड कैपिटल, इसके बाद आप बताओगे कि आपकी कंपनी के अंदर मैक्सिमम या मिनिमम जो भी है, आप बेसिकली जो भी वेरिएंट लेके चल रहे हो, आपकी ऑथराइज्ड कैपिटल कितनी है। फाइनली आप नेम अप्रूवल के लिए भेजोगे। ऑब्वियसली आपको लगेगा ना यार कि आपका जो नाम है, आपने जो भी रखा है, पप्पू किराना हार्डवेयर स्टोर, मतलब जो भी आपने इमेजिन किया हो, वो आखिर में आपको नाम मिल भी सकता है या नहीं, कि कहीं कॉन्फ्लिक्ट तो नहीं कर रहा किसी दूसरी कंपनी के नाम के साथ, रिसेम्बलेंस तो नहीं कर रहा, क्योंकि फिर आपको वो नाम रखने नहीं दिया जाएगा। Then written concept of, uh, proposed board of directors, यानी अब आपको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की यहाँ पे रिटन कंसेंट लेनी पड़ेगी कि they are willing to act as the board of directors for the company. यहां पर यह चीज इंपॉर्टेंट आ जाती है जो आपके क्वेश्चंस में पूछी जा सकती है। Then comes purchase of qualification shares. अब जब उनकी कंसेंट मिल जाएगी तब आपको क्वालिफिकेशन परचेज करने पड़ेंगे शेयर्स जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, मतलब इतने शेयर्स खरीदने के बाद ही आप बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बन सकते हो। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जब वो शेयर्स खरीदेंगे then they will be termed as the board of directors of the company. नहीं खरीदेंगे तो नहीं बन सकते ना, खत्म, मत खरीदो। फिर मैनेजिंग डायरेक्टर्स, आप मैनेजिंग डायरेक्टर्स अपॉइंट करोगे अगर आप चाहते हो तो, वरना बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आपके लिए काफी है, बट अल्टीमेटली किए जाते हैं तो मैं बता रहा हूं कि मैनेजिंग डायरेक्टर्स को अपॉइंट किया जाता है। देन रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज, आप रजिस्टर्ड ऑफिस के बारे में पूरी चीजें डिस्क्लोज करोगे। हाँ, आप बोलोगे सर एमओए में डिस्क्लोज तो किया है, लेकिन हाँ यहाँ पे आप परफेक्टली ये चीजें बता रहे हो, साइन करके दे रहे हो कि from this is the headquarter जहां से हम ऑपरेट करेंगे और भागेंगे नहीं बेसिकली। फिर आ जाते हैं स्टैट्यूटरी डिक्लेरेशन। अब यहां पे फाइनली आप इश्तेहार निकालते हो, आप बताते हो ढोल नगाड़े बजा के कि भाई हमने अपने आप को रजिस्टर करा लिया है, हम लीगली इनकॉर्पोरेट हो चुके हैं, हमारा इनकॉर्पोरेशन पूरा कंप्लीट हो चुका है, हम कुछ ही टाइम में कमेंस करने वाले हैं बिजनेस। लेकिन आपको मैंने बताया, मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया कि पब्लिक लिमिटेड कंपनी के लिए इनकॉर्पोरेशन के बाद भी एक, एक, एक सर्टिफिकेट और चाहिए, और वो कौन सा है?
बिल्कुल सही जा रहे हो, certificate of commencement of business, तभी चालू कर सकते हो, वरना नहीं। लिखो इसको जल्दी से। तो चलिए अपन अब लास्ट एक पॉइंट कर लेते हैं कि आपको certificate of commencement of business से पहले क्या करना पड़ता है। मैं चार पॉइंट बोलने वाला हूं, बहुत बेसिक से हैं, मैंने सोचा नहीं कि इतना ज़्यादा उसके लिए अपन को कोशिश करने की ज़रूरत है, लेकिन फिर भी क्योंकि ज़रूरी है वो सुन लो। तो लास्ट पॉइंट जो आता है उसके अंदर चार पॉइंट है। पहला पॉइंट कहता है कि एटलीस्ट आप ये डिक्लेयर कर दो, बता दो कि आपने 90% मिनिमम सब्सक्रिप्शन की रिक्वायरमेंट फुलफिल कर ली है। एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी की 5 लाख मिनिमम कैपिटल होती है, चलो 10 लाख ले लेते हैं। अगर आपने आम जनता से 10 लाख रुपए मंगवाए हैं, क्योंकि आपने रजिस्टर 10 लाख रुपए करके रखे थे, तो 10 लाख का आम जनता से तो आपने मंगवाया है, वो मिनिमम 90% तो मिल जाना चाहिए। अगर 90% मिनिमम नहीं मिला, यानी 9 लाख रुपए नहीं मिला, तो आपको पूरा पैसा वापस करना पड़ेगा। और चलो सेकंड पॉइंट पे आ जाते हैं कि मान लो आपने वो 90% का क्राइटेरिया फुलफिल नहीं कर पाए, आम जनता ने आपको पैसा दिया ही नहीं, आपके बिजनेस में इंटरेस्ट दिखाया नहीं और आपको 9 लाख रुपए से कम मिले, तो जिन लोगों ने भी अप्लाई किया था वो कहलाते हैं एप्लीकेंट्स। आपकी कंपनी में पैसा लगाया था, भले ही बाकियों नहीं लगाए, एटलीस्ट 60-70% तो आया होगा सब्सक्रिप्शन यार। तो आप उन एप्लीकेंट्स को जिन्होंने अप्लाई किया था उनका पूरा पैसा वापस कर चुके हो और आपके पास नो एप्लीकेशन मनी लेफ्ट है, मतलब ऐसा कोई भी आपके पास पैसा नहीं बचा है एप्लीकेंट्स का जो आपने रख रखा हो, क्योंकि आप 90% से कम वाले लोगों का पैसा भी नहीं रख सकते अगर आपको मिनिमम नहीं मिला है तो पैसा। थर्ड पॉइंट पे आ जाते हैं, ये भी बहुत ज़रूरी है कि जो डायरेक्टर्स हैं उन्होंने उनको जो शेयर्स अलॉट किए गए हैं उनका पैसा भी दे दिया है। ये मत सोचना कि अरे घर वाली बात है, डायरेक्टर्स क्या पैसा देंगे कंपनी में, नहीं, company is a separate legal entity. तो ये भी प्रूव करना जरूरी है कि directors have paid in the amount which is proposed for them to be as a board of director. वो, वो पैसा कंपनी में लगा चुके हैं जो उन्हें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बनाता है, जिसके कारण उन्होंने कंपनी के शेयर्स खरीदे हैं। और लास्टली एक डिक्लेरेशन कि ये जो तीन चीजें मैंने आपको बताई हैं इनको कंपाइल कर दिया गया है, इनको अप्रूव कर दिया गया है, इनको तरीके से किया गया है। इसका डिक्लेरेशन आपको लीगली देना जरूरी है कि इन केस कभी आप फेलियर में जाते हैं तो आपके ऊपर लीगल एक्शन लिया जा सके। तो याद रखना, बिना इसके कंपनी अधूरी है, इनकम्प्लीट है। कमेंस बिजनेस आप तभी कर पाओगे, भले ही इनकॉर्पोरेट कर लो, इनकॉर्पोरेशन से कुछ नहीं होता, कमेंस तभी कर पाओगे जब ये चीजें आपने फुलफिल करके रखी हुई है। तो यार दोस्तों आज हमने किया तीन बूटी। अच्छा, मैं इसको ये नहीं चाहता था कि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो, क्योंकि जो ये चैप्टर है कंपनी वाला, ये दो पार्ट में एक्चुअल में हमने जब सोचा तो हमने डिवाइड किया था, क्योंकि इसके अंदर आगे थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटी और है और हम नहीं चाहते कि आप बिना बात के टेंशन लो। जब बाबा जी हैं, जब बोल चुके हैं ENTREPRENEURSHIP DEVELOPMENT होगा, तो तुम किस बात की टेंशन ले रहे हो यार। कर लिया इतना, नोट्स बना लिए, आराम से चिल्ड आउट होके बैठो भाई। और कल मिलेंगे हम 4 बजे वापस इस चैप्टर पे आखिरी कील लगाने के लिए भाई, आखिरी डंका बजाने के लिए। तो यार तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से।